Welcome to LearnoHub. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं maths, science, SST absolutely free at LearnoHub dot com. बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे ICSE class 8। टॉपिक हमारा है the Indian National Movement 1917 to 1934। Start करते हैं हमारा आज का चैप्टर। सबसे पहले बात करेंगे Milestone, जो कि हमारा फर्स्ट टॉपिक है। देखिए, हम लोगों ने पहले बात की थी कि जो Indian National Movement है इनको थ्री फेज में डिवाइड किया गया। फर्स्ट फेज जो था वो 1885 से 1916 तक का था। सेकेंड फेज जो था वो आपका था 1917 से 1934, ठीक है। तो हम लोग अब सेकेंड फेज में आ गए, यानी 1917 से 1934 के बारे में हम लोग यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। अब Milestone यहाँ पर क्या था? Milestone सबसे पहली चीज़ कि 1916 का जो लखनऊ पैक्ट था उसने Milestone की तरह काम किया, ठीक है। उसका जो इफेक्ट था ब्रिटिश गवर्नमेंट पे वो क्या पड़ा, उससे उनको ये समझ में आ गया कि भाई ये सब जो है वो साथ आ गए। अब जो हम सप्रेस करने की जो हमारी पॉलिसी थी सिर्फ उसी से काम नहीं होगा, यानी कि ये जो ये लोग मूवमेंट चला रहे हैं, ठीक है, इसको हम सोचे बस हम दबा दें, इसी से काम नहीं चलेगा। इसके लिए हमें कुछ रिफॉर्मेशन जो हैं वो भी करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो गवर्नमेंट थी कह सकते हैं कि उसको एक डर लग गया यहाँ से उनकी यूनिटी से, ठीक है। अच्छा, अब उनको ये समझ में आया कि भाई कुछ नए जो रिफॉर्मेशन है वो करने पड़ेंगे। अब जैसे कि उन्होंने किया इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1919, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1919, या फिर जिसको कि हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये रिफॉर्मेशन जो था वो लाया गया और उसके अलावा जो प्रोविंसेस थी, जो प्रांत थे, वहाँ पर डुअल गवर्नमेंट सिस्टम लाया गया। डुअल गवर्नमेंट सिस्टम मतलब जैसे कि आज के टाइम में हम देखें, हालांकि हमारे यहाँ डुअल गवर्नमेंट सिस्टम जो है वो स्टार्टिंग में था, बाद में इसमें एक गवर्नमेंट जो है लोकल गवर्नमेंट और जुड़ गई, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, फिर लोकल गवर्नमेंट, ठीक है। तो डुअल गवर्नमेंट सिस्टम हम इसी तरीके से मान सकते हैं जैसे central government and state government. Central government इनकी जो थी वो लंदन में बैठी थी और यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट जो कि दिल्ली में थी, ठीक है। तो इस तरीके से इन्होंने ये डुअल गवर्नमेंट सिस्टम जो था वो यहाँ पर लाया। अब यहाँ से लोगों के कुछ राइट्स थे उनसे उन पे भी रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई, जैसे कि वोटिंग राइट्स जो थे उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया। क्यों? क्योंकि इनको पता था कि सप्रेस बस हम आसानी से नहीं कर सकते, उसके लिए और सारे भी चेंजेस लाने होंगे जिससे कि हम इन नेशनलिस्ट मूवमेंट जो हैं इनको हम कंट्रोल में कर सकें। तो ये पॉलिसीज जो थी वो इन्होंने लाई।
इसके अलावा लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात अगर हम करें तो legislative council and governor general, उनके लिए उन्होंने बोला कि ये दोनों जो हैं वो सेक्रेटरी, ठीक है, जो रहेगा स्टेट ऑफ सेक्रेटरी, उसके लिए ये आंसरेबल रहेंगे। इस तरीके से लोगों के कामों को उन्होंने डिवाइड किया और अपनी जो पॉलिसीज़ थी वो इनको कंट्रोल करने की वो इस तरीके से वो बना रहे थे। अब यहाँ पर देखा जाए तो जो इन्होंने रिफॉर्मेशन ये किए थे, ठीक है, तो पब्लिक जो थी या कह सकते हैं नेशनलिस्ट जो थे उनको ये रिफॉर्मेशन जो थे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आए, वो उससे बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हुए। क्यों? क्योंकि जो रिफॉर्म किए गए थे, अगर देखा जाए तो ये रिफॉर्म जो थे वो इन्होंने अपने लिए किए थे, ठीक है, अपने फेवर में किए थे, न कि जो नेशनलिस्ट की मांग थी उसके लिए ये रिफॉर्म किए गए। तो यहाँ पर ये सभी जो थे वो अनसेटिस्फाइड थे, उससे खुश नहीं थे उन रिफॉर्मेशन से। और यहाँ से वही Mahatma Gandhi 1915, वो भी अब साउथ अफ्रीका से आ चुके थे। तो अब यहाँ से हमको एक नया एरा जो है गांधीयन एरा, ठीक है, वो देखने को मिलता है। देखते हैं next topic, emergence of Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi जिनका कि जन्म हुआ था गुजरात के पोरबंदर में 1869, आपको याद रखना है 1869 में इनका बर्थ हुआ था, ठीक है। तो Mahatma Gandhi जो कि अपनी एजुकेशन के लिए, लॉ एजुकेशन के लिए जाते हैं इंग्लैंड, वहाँ पर अपनी एजुकेशन लेते हैं। उसके बाद एक फेमस लॉयर ही बन जाते हैं। इतने फेमस रहते हैं कि साउथ अफ्रीका में एक पर्सन थे जिनका नाम था मोहम्मद अब्दुल, ठीक है, उनका केस लड़ने के लिए इनको साउथ अफ्रीका बुलाया जाता है। ये वहाँ पर जाते हैं और इस तरीके से 22 इयर्स वो वहाँ पर बिताते हैं साउथ अफ्रीका में। उसके बाद वो इंडिया आते हैं, ठीक है। तो साउथ अफ्रीका में जिस समय वो थे उस दौरान जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था, नस्ल को लेकर भेदभाव, ठीक है, उस पर बहुत ज़्यादा वो चीज़ें बहुत ज़्यादा चलती थी और ऐसे केसेस इनके सामने आते थे और कहा जाए इनके खुद के साथ ऐसे केस जो थे वो कई बार हुए, जिसने कि इनको सोचने पे मजबूर कर दिया कि भाई ये चीज़ जो है वो ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। Mahatma Gandhi के बारे में आप जानते होंगे कि जब ये एक बार सफ़र कर रहे थे, साउथ अफ्रीका में थे, उसी दौरान सफ़र कर रहे थे ये ट्रेन में, इन्होंने फर्स्ट क्लास का टिकट ले रखा था तो फर्स्ट क्लास वाले कोच में बैठे हुए थे। अब इस दौरान रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के चलते इनको वहाँ से उतरने को कहा जाता है कि भाई तुम यहाँ नहीं बैठ सकते हो, इस नस्ल के लोग जो हैं, यानी कि इंडियन की बात हो रही थी कि वो यहाँ बैठने लायक नहीं है, तुमको जाकर थर्ड क्लास वाला जो कोच है वहाँ पर बैठना चाहिए। तो इन्होंने मना कर दिया। जब इन्होंने मना किया तो इनको क्या किया गया, ट्रेन से उतार दिया गया, ये कह सकते हैं ट्रेन से धक्का देके निकाल दिया गया। जब इनके साथ ये घटना हुई तो ये चीज़ जो थी वो इनको बहुत बुरी लगी। वो पूरी रात ये सोए नहीं। उस रेलवे स्टेशन का जो वेटिंग हॉल था वहीं पर पूरी रात इन्होंने जागते हुए बिताई। एक मन ने कहा कि भाई ठीक है, कोई बात नहीं, छोड़ देते हैं, लेकिन दूसरे मन ने कहा कि नहीं, ये जो मैंने आज फेस किया है ये सिर्फ मैं नहीं फेस कर रहा हूँ, सारे इंडियंस जो हैं वो फेस कर रहे हैं, इसलिए ये प्रॉब्लम जो है इसको हटाना ज़रूरी है। और यहीं से इनका जो मेन वेपन था सत्याग्रह, उसका जन्म हुआ, ठीक है।
तो चलिए आते हैं यहाँ पर। तो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जो था इससे बहुत ज़्यादा ये गुस्सा हुए, उसके अगेंस्ट ये फाइट किए और इस तरीके से 22 इयर्स इन्होंने साउथ अफ्रीका में बिताए। और इसके बाद 1915 में जब ये इंडिया आए तो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर क्या था, यहाँ भी इन्होंने बहुत सारी फाइट की। जो Indian National Movement था, ठीक है, इसके लिए इनका जो ये सत्याग्रह वेपन था उसका इन्होंने इसके लिए यूज़ किया। चलिए अभी हम बात करते हैं गांधीयन मेथड। गांधीयन मेथड देखा जाए तो सत्याग्रह, सत्याग्रह जो था ये गा-, Mahatma Gandhi का मेन वेपन था। इसी के बल पे देखा जाए तो साउथ अफ्रीका, वहाँ पे भी लोगों को वो सही करके है, और यहाँ पर भी जो हमारे नेशनल मूवमेंट चल रहे थे या कह सकते हैं जो ब्रिटिशर्स थे उनके खिलाफ जो फाइट इन्होंने की वो अपना सत्याग्रह के बल पर ही इन्होंने किया। सत्याग्रह जो कि दो वर्ड से मिलकर बना है, पहला है सत्य जिसका मतलब है ट्रुथ, एंड सेकंड जो है वो है आग्रह। उनका मानना ये था कि भाई सच्चाई के बल पर आग्रह से हम किसी भी बात को मनवा सकते हैं, ठीक है, इसके लिए किसी भी फाइट की ज़रूरत नहीं है, किसी भी अलग जो वेपन है उनकी ज़रूरत नहीं है, यही अपने आप में एक बड़ा वेपन है जो कि काम कर जाएगा। सत्याग्रह अगर देखा जाए तो ये क्या है, ये बेस है दो प्रिंसिपल्स पे। कौन से दो प्रिंसिपल? पहला ट्रुथ एंड दूसरा नॉन वायलेंस, ठीक है, ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस, ठीक है। देखा जाए तो Mahatma Gandhi उनकी पूरी लाइफ जो थी वो इसी पे बेस रही। उन्होंने जो भी अपनी चीज़ें थी मनवाई, जो ब्रिटिशर्स थे जो इतने कह सकते हैं ये कि इतने कठोर थे, ठीक है, इतने ज़्यादा कह सकते हैं इतना अत्याचार वगैरह कर रहे थे, तो Mahatma Gandhi ने इसी के बल पर अपनी डिमांड जो थी वो इनसे मनवाई। ट्रुथ और नॉन वायलेंस, कहीं भी वायलेंस को उन्होंने सपोर्ट नहीं किया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले बात करेंगे सत्याग्रही की। Mahatma Gandhi का मानना था कि जो सत्याग्रही होगा, ठीक है, वो हमेशा ही सपोर्ट करेगा ट्रुथ और नॉन वायलेंस को, ठीक है। इसके अलावा जो समाज की बुराइयां होंगी उनको वो दूर करने की कोशिश करेगा। जो सत, उनका मानना था ही शी, जो भी सत्याग्रही है, चाहे ही है और चाहे शी है, वो सभी क्या होते हैं, वो फियरलेस होते हैं, यानी निडर होते हैं, ठीक है। इसके साथ ही साथ वो पीसफुली होते हैं, शांति चाहते हैं और स्ट्रांग होते हैं, मजबूत होते हैं, ठीक है। Mahatma Gandhi का मानना था कि जो सत्याग्रही हैं वो क्या कर सकते हैं, वो अगर कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, उस प्रॉब्लम को वो फेस कर लेंगे, उसकी जो पीड़ा होगा, उसका जो पेन होगा, उसको फेस कर लेंगे, लेकिन सेक्रीफाइस के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। Mahatma Gandhi का कहना था कि जो आ, उन्होंने सेक्रीफाइस किया या जो प्रॉब्लम उन्होंने झेली, ठीक है, जब उसको जो उसका एनिमी है वो देखेगा तो एक न एक दिन उसका जो हार्ट जो है वो चेंज होगा, उसकी सोच चेंज होगी, उसका हृदय परिवर्तन होगा। इस तरीके से Mahatma Gandhi ने एम्फेसाइज किया कि सत्याग्रही आइडियाज़ जो हैं वो क्या हैं, वो ये हैं कि एनिमी जो है उसको डिस्ट्रॉय करना नहीं, यानी जो शत्रु है उसको नुकसान पहुंचाना नहीं, बल्कि उसको चेंज करना है। ठीक है कि आप ऐसे काम करिए कि उसकी जो सोच है वो चेंज हो जाए, वो आपका शत्रु ना रह जाए। ठीक है, ऐसा उनका मानना था। इसके अलावा गांधी जी जो थे उन्होंने नॉन वायलेंस मेथड और स्ट्रगल इसको एम्फेसाइज किया, इस पे उन्होंने जोर दिया कि भाई अगर जो भी स्ट्रगल करना है लेकिन उसको नॉन वायलेंस तरीके से किया जाए। उनका मानना था कि चाहे एक्सट्रीम कंडीशन आए, कितनी भी बुरी कंडीशन आए, लेकिन जो सत्याग्रही हैं उनसे उम्मीद की जाती है, उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि एक्सट्रीम सिचुएशन होने पर भी वो क्या करेंगे, अपनी पीस जो है उसको मेंटेन रखेंगे। तो इस इंडियन स्ट्रगल के जो Mahatma Gandhi के नॉन वायलेंट तरीके थे उसी में एक था नॉन कॉरपोरेशन, ठीक है, Non-Cooperation Movement, ठीक है, किस वे में इसको हम यहाँ पर समझेंगे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला कि पीसफुल डिमॉन्स्ट्रेशन, जब किसी चीज़ की लोग मांग करते हैं तो उसके लिए देखिए डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं, प्रदर्शन करते हैं। तो उनका ये कहना था भाई अपनी डिमांड जो है वो हमको मनवानी है, लेकिन जो हम डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे, जो प्रदर्शन करेंगे वो पीसफुली होगा, ठीक है। Next, defiance of unjust British law, ठीक है, जो ब्रिटिश लॉ है अनजस्ट, अन्याय, जो उनका अन्याय है उसको हम क्या करेंगे, उसकी अवज्ञा करेंगे, ठीक है, उसको हम नहीं मानेंगे। नेक्स्ट है boycott of British goods services institutions, ठीक है, तो जो ब्रिटिश ये सारी चीज़ें हैं उनका हम बाइकॉट करेंगे, यानी अपनी चीज़ों का हम यूज़ करेंगे अपने देश की। लोगों के अंदर स्वदेशी की फीलिंग जो है वो लाने के लिए, लोगों को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए उन्होंने एम्फेसाइज किया चरखा एंड खादी के यूज़ को कि भाई हम जो है वो विदेशी कपड़े नहीं पहनेंगे, हम अपने यहाँ का बना कपड़ा पहनेंगे, हम अपने से बनाएंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, एक अपनी इंडिपेंडेंट फीलिंग जो है वो लोगों के अंदर आएगी, ठीक है। इसके अलावा उनका कहना था कि जो ऑपरेसिव टैक्सेस हैं, ऑपरेसिव ज़बरदस्ती लगाए गए दमनकारी टैक्सेस जो हैं, ठीक है, तो वहाँ पर पेमेंट ना की जाए, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें क्या थी, इनका Non-Cooperation Movement था कि इस तरीके से हम जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसके साथ कॉर्पोरेट नहीं करेंगे, और इस तरीके से जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, जो उसकी पॉलिसीज़ हैं, उस पर हम एक तरीके से रोक लगा सकते हैं अनजस्ट पॉलिसीज़ पर। अब बात करते हैं Hindu-Muslim Unity की। तो Mahatma Gandhi जो थे वो कट्टर समर्थक थे हिंदू रिलीजन के, पैशनेट बिलीवर या कह सकते हैं स्टॉन सपोर्टर थे वो हिंदू रिलीजन के। उनका मानना था कि सभी रिलीजन जो हैं वो एक बराबर हैं।
जो इंडियन कल्चर है वो ना तो हिंदू है, ना वो मुस्लिम है, ना अदर है, वो क्या है, इन सभी का वो फ्यूज़न है, ऐसा उनका मानना था और इसी पर उन्होंने एम्फेसाइज किया, ठीक है। अच्छा, उनका मानना था कि जो इंडिया का सेल्वेशन है या इंडिया की मुक्ति का मार्ग या जो हमें आज़ादी मिल सकती है, ठीक है, जिस भी इसको ले, उसमें ले लीजिए समझ में, तो उनका ये मानना था कि वो तभी मिलेगी जब Hindu-Muslim Unity रहेगी, ठीक है। तो Hindu-Muslim Unity का जो रास्ता है वो क्या है, इंडिया सेल्वेशन की ओर ले जाएगा, या इंडिया सेल्वेशन का जो रास्ता है वो Hindu-Muslim Unity ही है, ठीक है। Mahatma Gandhi के लिए देखा जाए तो अपनी पूरी लाइफ, ठीक है, एंड डाइड, ठीक है, अपनी पूरी लाइफ जिए और मरे दोनों ही चीज़ अगर हम देखें, ठीक है, वो किसके लिए, Hindu-Muslim Unity. आपको पता होगा उनकी जो डेथ हुई, उनको जब मारा गया, वो भी इसी को ही लेके थी। चलिए बात करते हैं मास मूवमेंट, ठीक है। तो Mahatma Gandhi जो थे उनका बहुत ज़्यादा विश्वास था किस पे, capacity of the common people, ठीक है, यानी कि जो भी ऑपरेसिव मूवमेंट वगैरह चल रहे हैं, स्ट्रगल जो है, जो संघर्ष चल रहे हैं हम उत्पीड़न के खिलाफ, ठीक है, उसमें इनकी कैपेसिटी, मतलब लोगों की कैपेसिटी पे उनका बहुत विश्वास था कि भाई कोई भी बात हम अगर कहेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जब उसके लिए एकजुट होंगे तो उसका अलग ही इफेक्ट पड़ेगा, उससे वो बातें जो है वो मानी जाएंगी। सिंपल वर्ड में हम ये समझें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जब होंगे इकट्ठा तो वो उनकी बातें जो हैं वो मानी जाएंगी। तो इसलिए जो capacity of the common people थी, इस पे उनका बहुत ज़्यादा विश्वास था, ठीक है। और इसीलिए उनकी जो लीडरशिप थी, यानी कि Mahatma Gandhi की जो लीडरशिप थी, उसमें हमने देखा कि Indian National Movement जो था वो ट्रांसफॉर्म हो गया किसमें, मास मूवमेंट में, ठीक है। Indian National Movement जो था वो कुछ लोगों के द्वारा चलाया गया था, लेकिन जब Mahatma Gandhi ने लोगों से अपील की कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े, इस तरीके से वो मास मूवमेंट जो था उसमें ट्रांसफॉर्म हो गया, ठीक है। तो इसलिए जो कॉमन पीपल की कैपेसिटी थी, इस पे उनका बहुत ज़्यादा फेथ था। चलिए बात करते हैं सोशल जस्टिस की, ठीक है। ये सारे Mahatma Gandhi के थॉट्स हैं एक तरीके से जिस पे कि उन्होंने आगे काम किया, तो आपको ये सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर रहनी चाहिए, ठीक है। सोशल जस्टिस की बात करें तो Mahatma Gandhi जो थे उनका विश्वास था सोशल जस्टिस में कि भाई सभी के साथ जो है वो समाज में न्याय होना चाहिए। इसके लिए उन्होंने जो गरीब लोग थे, जो डिप्राइव्ड, जो यानी कि वंचित लोग थे, या विमेन की जो कंडीशन थी उनकी मुक्ति के लिए काम करना, ठीक है। इसके अलावा जो पिछड़ी जातियों से थे, ठीक है, इन सभी को साथ लाने की इन्होंने कोशिश की, इन सभी के लिए इन्होंने काम किया, ठीक है। जो हरिजन थे, हरिजन किनको कहा गया, Mahatma Gandhi ने ये नाम दिया हरिजन, जो लोअर कास्ट से आते थे, जिनको कि कहा जाता था अनटचेबिलिटी कैटेगरी में इनको रखा जाता था। तो इनका मानना, Mahatma Gandhi का कहना था ये हरिजन है, हरि के लोग, हरि यानी विष्णु के लोग, यानी चिल्ड्रन ऑफ गॉड। उन्होंने बोला कि भाई ये चिल्ड्रन ऑफ गॉड है, इनसे अनटचेबिलिटी वाला जो व्यवहार है वो नहीं करना चाहिए, हमको अपना जो समाज है, जो थिंकिंग है, जो मेंटेलिटी है, उसको चेंज करना होगा, ठीक है।
अब ये सारी चीज़ें जो थी कि लोगों की कंडीशन जो थी उसमें सुधार, ठीक है, इस सब चीज़ों के लिए उन्होंने हमेशा टायरलेसली काम किया, बिना थके कह सकते हैं, लगातार उन्होंने काम किया। उनका मानना था जो ये हम डिमांड कर रहे हैं पॉलिटिकल फ्रीडम की, ठीक है, ब्रिटिशर्स से हम क्या डिमांड कर रहे थे, पॉलिटिकल फ्रीडम की, वो हमें दिया जाए, तो उसका मायने तब तक कुछ भी नहीं है जब तक कि हम अपना सोशल रिफॉर्म नहीं करते। हमारी सोसाइटी जो है वो क्या है, वो बटी हुई है ना इस तरीके से कि भाई एक जो ग्रुप है, चाहे वीमेन की कंडीशन है वो बुरी पड़ी हुई है, ठीक है, दूसरी तरफ हम देखें तो अनटचेबिलिटी के चलते हम एक ग्रुप जो है उसको अलग किए हुए हैं। तो जब तक ये सोशल रिफॉर्म नहीं होते हैं तब तक पॉलिटिकल फ्रीडम जो है इसके कोई मायने नहीं है, और इसी कह सकते हैं वे में उन्होंने हमेशा काम किया। चलिए बात करते हैं गांधीज अर्ली कैंपेन, ठीक है, तो गांधी जी के अर्ली कैंपेन जो थे वो कौन-कौन से थे वो हम लोग यहाँ पर समझेंगे। 1915 में Mahatma Gandhi इंडिया आते हैं और उसके बाद यहाँ की जो पॉलिटिक्स थी उसमें वो इंटरेस्ट लेते हैं कि भाई सम-, जो हमारा समाज है वहाँ पर क्या चल रहा है, हमारी राजनीति में क्या चल रहा है, इसमें उन्होंने इंटरेस्ट लिया। कुछ प्रॉब्लम्स जो थी बहुत बड़ी थी वो इनके सामने आई और जिसके लिए उन्होंने कैंपेन चलाया, ठीक है, और जिसमें इनका जो वेपन था सत्याग्रह, उसका इन्होंने यूज़ किया। तो फर्स्ट टाइम सत्याग्रह का जो यूज़ था वो हमें यहीं पर देखने को मिलता है। इनके अर्ली कैंपेन जो थे वो क्या थे वो समझ लेते हैं, खेड़ा, चंपारण एंड अहमदाबाद, ठीक है, मिल वर्कर्स का था ये। तो ये थ्री कैंपेन जो थे वो स्टार्टिंग के कैंपेन थे इनके। चलिए बात करते हैं चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह की बात करें तो 1917 में ये हुआ था। चंपारण जो कि बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट था वहां पर यह सत्याग्रह हुआ था, इसलिए इसको नाम दिया गया चंपारण सत्याग्रह। अब ये सत्याग्रह किस लिए था, ठीक है, तो पहले भी हम लोगों ने इसका जिक्र कर रखा है, आपने पहले की क्लासेस में या इस क्लास में भी इसको पढ़ा होगा कि जो ब्रिटिशर्स थे वो ज़बरदस्ती यहाँ के फार्मर्स से इंडिगो की खेती कराया करते थे, यानी नील की खेती। उस नील का जो यूज़ था वो कह सकते हैं कपड़ों को कलर करने के लिए था, या जो नील हम लोग यूज़ करते हैं, है ना, तो वही काम के लिए। तो इंडिया का जो इंडिगो था उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा थी और जो ब्रिटिशर्स जो कि, अ, जिन्होंने हमें कॉलोनाइज़ करके रखा था, हमारी हर एक चीज़ पर उनका राइट था, तो वो ज़बरदस्ती यहाँ के जो फार्मर्स थे उनसे इसकी खेती कराया करते थे। अब जो इंडिगो था इसकी खेती वो कराते तो थे, उनका कहना था जो सबसे अच्छी लैंड होती थी उस पर यहाँ के फार्मर जो थे वो इसकी खेती ही नहीं चाहते थे, अगर उनको ज़बरदस्ती कराया भी जा रहा है तो अपने अकॉर्डिंग वो अपनी लैंड चुन सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं था। जो उनकी बेस्ट लैंड होती थी उस पर इंडिगो की खेती कराई जाती थी, जिसको कि वो राइस जो था उसको कल्टीवेट करने के लिए छोड़ना चाहते थे। अब इंडिगो की जहाँ पर भी खेती हो जाती थी, कुछ टाइम के बाद वो जो लैंड थी वो बैरन हो जाती थी, बंजर हो जाती थी, उस पर कुछ भी उगाया नहीं जा सकता था। इस तरह से जो फार्मर्स थे उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था कि भाई उनकी लैंड जो है वही ख़राब हो जाएगी, आगे कुछ उग नहीं सकेगा, तो जिसका कि वो विरोध कर रहे थे, लेकिन उन्हें मारा, मारा पीटा जाता था और ज़बरदस्ती उनसे ये काम कराया जाता था।
तो Mahatma Gandhi जो है वो जब इनके साथ आते हैं, इनके सपोर्ट में आते हैं और यहाँ पर अपना यूज़ करते हैं वेपन सत्याग्रह, ठीक है। तो इस तरीके से सबसे पहले यहीं से स्टार्ट होता है इंडिगो जो प्लांटर्स थे उनके साथ में, ठीक है, जो उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था उसके लिए, ठीक है। और इस तरीके से जो ये इनका मूवमेंट था, ठीक है, चंपारण मूवमेंट जो था इनका, चंपारण सत्याग्रह वाला मूवमेंट, ये सक्सेस होता है, यानी कि उनकी बात जो है वो ब्रिटिशर्स को माननी पड़ती है, उस पर सुनवाई बाकायदा होती है और उसके बाद कहा जाता है ठीक है भाई, जो कल्टीवेट करना चाहे वो कर सकता है, जो नहीं करना चाहता है उसके साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं होगी। इस तरीके से चंपारण सत्याग्रह जो था वो इनका सफल हुआ। नेक्स्ट है अहमदाबाद मिल वर्कर्स, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, जो वर्कर्स थे मिल में काम करते थे, ठीक है, उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। कैसे? उनका, उनसे काम जो था वो बहुत ज़्यादा लिया जाता था और उसके एवज में जो उन्हें सैलरी मिलती थी वो बहुत ही कम थी, जिसके लिए वो डिमांड कर रहे थे। तो स्टार्टिंग में उनके साथ अनुसया सारा बेन जो थी वो जुड़ी थी। बाद में उन्होंने Mahatma Gandhi से बात की और इस तरीके से इनके सपोर्ट में Mahatma Gandhi जी को भी ले आया गया। यहाँ मिल वर्कर्स जो थे उनकी डिमांड थी कि उनकी सैलरी को 50% जो है वो बढ़ाया जाए, ठीक है। लेकिन जो कंपनी ओनर थे उनका कहना था नहीं, सैलरी इतनी नहीं बढ़ेगी, बढ़ानी है तो हम 20% तक बढ़ाएंगे। तो कहाँ तो 50% की डिमांड हो रही, 20% तक बढ़ाने की बात हुई। तो इस वजह से यहाँ पर जब Mahatma Gandhi साथ में आते हैं और अपने सत्याग्रह के साथ आते हैं कि आग्रह करना बिना वॉयलेंट हुए, ठीक है, उस तरीके से। और यहाँ पर 21 डेज तक, अ, स्ट्राइक चली। फिर उसके बाद फैसला आया कि 35% जो है हाइक मिलेगी यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो स्ट्राइक थी यहाँ पर शांत हुई और सत्याग्रह के बल पर जो मजदूर थे, जो मिल वर्कर्स थे, उनको यहाँ पर जीत मिली। तो यहाँ भी यानी कि Mahatma Gandhi का जो सत्याग्रह वेपन था वो काम आया, वो सक्सेस हुआ। चलिए बात करते हैं खेड़ा सत्याग्रह। खेड़ा सत्याग्रह जो कि हुआ था 1918 में गुजरात में, ठीक है, 1918 में ये हुआ था गुजरात में। तो उस समय में क्या हुआ कि फसल जो थी वो खराब हो गई और जो ब्रिटिश थे, ठीक है, उनकी तरफ से टैक्स जो था वो बराबर लिया जाता था। अब जब फसल खराब हो गई तो फार्मर्स जो थे उनका कहना था जब हमारे पास फसल ही नहीं हुई तो हम टैक्स कहाँ से दें, यही तो हमारे पास जरिया था, इसको हम बेचते थे और फिर टैक्स चुकाते थे। बट यहाँ पर टैक्स पे करने के लिए हमारे पास कोई जरिया नहीं है क्योंकि फसल नहीं हुई है। लेकिन वो लोग इस बात को मान नहीं रहे थे। तो ऐसे में Mahatma Gandhi आते हैं और उन इनके सपोर्ट में, और Mahatma Gandhi बोलते हैं कि भाई ठीक है, टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ब्रिटिशर्स जो कि नहीं मानते हैं। फिर यहाँ पर फिर वही चीज़ कि इनका सत्याग्रह आंदोलन जो है वो चलता है, सरदार, सरदार वल्लभ भाई पटेल भी साथ में आ जाते हैं। तो यहाँ पर बाद में ये मांग जो थी वो मांग ली, मान ली गई, ये डिमांड कि भाई फसल नहीं हुई है तो टैक्स जो है वो नहीं बनता है। और इस तरीके से गवर्नमेंट जो थी उसने टैक्स लेना उस समय पे बंद कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या था कि Mahatma Gandhi जो थे उनका जो वेपन था सत्याग्रह, नॉन वायलेंट, वो काम आया, ठीक है। इस तरह से बैक टू बैक तीनों जो इनके सत्याग्रह थे, ठीक है, वहां पर इनको क्या मिली? सक्सेस मिली। तीनों मूवमेंट में Mahatma Gandhi को सक्सेस मिली। अब इस तरीके से Mahatma Gandhi जो थे वो बिगेस्ट लीडर के रूप में सामने आए कि भाई देखा गया कि बैक टू बैक जो सत्याग्रह इन्होंने किए, तीन किए और तीन के तीनों में इन्हें सक्सेस मिली, यानी कि अब लोगों का जो विश्वास था वो इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हो गया था और इस तरीके से ये एक जन आंदोलन के लीडर बन गए थे, यानी मास मूवमेंट के लीडर बन गए थे, ठीक है। और इस तरीके से लोगों का विश्वास जो था वो इतना ज़्यादा इनके इन पर आया कि नेशनल पॉलिटिक्स में ये सेंटर स्टेज पर आ गए। चलिए मैं बात करते हैं circumstances leading to the Non-Cooperation Movement, ठीक है। यानी कि हम लोग यहाँ पर समझेंगे Non-Cooperation Movement जो था वो क्यों शुरू हुआ, उसके शुरू होने की परिस्थितियाँ क्या थीं। देखिए, एक तो हम लोग देखें तो जो ब्रिटिशर्स थे उनका जिस तरीके का रवैया था, लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा नाराज़गी थी ही। उसके बाद इस समय में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से Non-Cooperation Movement जो था वो बहुत ज़रूरी हो गया, ठीक है। क्या थी वो परिस्थितियां, अब हम लोग समझेंगे। सबसे पहले इसमें आता है 1919 का Jallianwala Bagh Tragedy, ठीक है। Jallianwala Bagh Tragedy 1919, 13 अप्रैल 1919 को यह हुआ था। इसको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर जब आप ध्यान से समझेंगे तो आपको Jallianwala Bagh Tragedy, साथ ही साथ रॉलेट एक्ट, साथ ही साथ मार्शल लॉ, ये तीनों चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो होता ये है कि हम लोगों ने देखा Mahatma Gandhi जो थे वो अलग-अलग ग्रुप जो थे, ठीक है, फार्मर्स का, मजदूर मिल का, बैक टू बैक उन्होंने तीन सत्याग्रह किए, तीनों जगह उनको सफलता मिली। अब इससे जो ब्रिटिशर्स थे उनके अंदर एक डर आ गया कि भाई Mahatma Gandhi जिसके साथ हो जाते हैं फिर वहाँ पर जीत मिल जाती है और नॉन वायलेंस तरीके से चीज़ें होती हैं, तो एक ये डर था। तो इस वजह से इन लोगों ने क्या किया, रॉलेट एक्ट पास कर दिया। रॉलेट एक्ट क्या था अब हम लोग ये समझेंगे, ठीक है। रॉलेट एक्ट 1919, 18 मार्च 1919 को रॉलेट एक्ट जो था वो पारित किया गया, लागू कर दिया गया। इसमें यह था कि अगर किसी पर भी शक होता है तो उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा बिना किसी वारंट के, ठीक है, अरेस्ट किया जाएगा बिना किसी वारंट के। आगे उसे दो साल की जो सजा है वो दे दी जाएगी, दो साल की कैद दे दी जाएगी। उस पर कोई भी ट्रायल नहीं चलेगा, कोई मुकदमा नहीं चलेगा, कोई सुनवाई नहीं होगी, सीधे उसको जो है वो सजा दे दी जाएगी। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि वो इसके लिए किसी भी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट कहीं भी अपील नहीं कर सकता है, यानी कि नो दलील नो अपील, कोई दलील भी नहीं चलेगी, कोई अपील भी नहीं होगी, ठीक है। इस तरीके का कानून जो था वो पास कर दिया गया। अब ये कानून जो था इससे सभी में नाराजगी थी कि भाई इस तरीके से हमारी स्वतंत्रता वैसे ही हमारे हाथ में नहीं है, जो भी थोड़ा बहुत है वो सारा कुछ जो है इनके कंट्रोल में चला जाएगा, हमारी स्वतंत्रता पूरी तरह से छिन जाएगी। प्रेस वगैरह सब पे इससे क्या कंट्रोल लग गया, ठीक है। तो इस वजह से लोग जो थे बड़े नाराज़ हुए। Mahatma Gandhi भी भाई उन्होंने भी विरोध किया इसका, उन्होंने भी बोला कि भाई अगर ये एक्ट जो है वो वापस नहीं होता है तो सिक्स अप्रैल को हम लोग जो है स्ट्राइक पर जाएंगे।
ठीक है, तो इससे पहले ही थर्टी मार्च को ही दिल्ली में स्ट्राइक जो स्ट्राइक जो थी वो शुरू हो गई। Mahatma Gandhi की लीडरशिप में सिक्स अप्रैल को स्ट्राइक स्टार्ट होती है। अब ऐसे में जो ब्रिटिशर्स थे, जाहिर सी बात है उनका एक्शन रिएक्शन इस चीज़ पे बुरा ही रहेगा। ठीक है, फिर यहाँ की भी भीड़ जो थी वो उग्र होने लगी। हालांकि Mahatma Gandhi हमेशा नॉन वायलेंस के ही फेवर में थे, उनका तो यही कहना था हम लोग नॉन वायलेंस तरीके से ये स्ट्राइक करेंगे, प्रदर्शन करेंगे। लेकिन यहाँ पर भाई उनकी तरफ से भी कार्रवाई हो रही थी, तो इस वजह से यहाँ के लोग भी जो थे वो भड़क गए और फिर लोगों ने जो गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज़ थी उन सबको नुकसान पहुँचाना शुरू कर दिया। रेल की पटरियाँ जो थी वो उखाड़ी जाने लगी, पोस्ट ऑफिस वगैरह इन सभी को नुकसान पहुँचाया जाने लगा। ऐसे में Mahatma Gandhi को नज़रबंद कर दिया गया और बोला गया भाई ये दिल्ली की तरफ नहीं जा सकते वरना मामले और बिगड़ जाएंगे, तो उनको नज़रबंद कर दिया गया। दूसरी तरफ दो नेशनलिस्ट लीडर थे जिनका नाम था, पॉपुलर नेशनलिस्ट लीडर जिनका नाम अमृतसर के, जिनका नाम था सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल। इन दोनों को अमृतसर में क्या किया गया, गिरफ्तार, अरेस्ट कर लिया गया। ठीक है, सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल, ठीक है, जो कि नेशनलिस्ट लीडर थे, इनको अमृतसर में अरेस्ट कर लिया गया। अब इसकी वजह से लोग जो थे वो और नाराज़ हुए कि भाई पहले ही हम लोग इतने नाराज़ थे, इस तरीके से किया जा रहा था, अब हमारे लीडर जो है उनको भी पकड़ लिया गया। इसके विरोध में लोग जो थे वो आने लगे और उसके बाद थर्टीन अप्रैल के लिए उन लोगों ने डिसाइड किया कि Jallianwala Bagh जो है वहाँ पर हम लोग मिलेंगे, इकट्ठा होंगे, मीटिंग करेंगे और फिर हम लोग बातचीत करेंगे कि हम लोग किस तरीके से इनके खिलाफ जो है वो जुलूस निकालें, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करेंगे। ये सारी बातें थी कि हम लोग वहाँ पर शांतिपूर्ण प्रदर्शन करेंगे, मीटिंग करेंगे, इस तरीके की प्लानिंग थी। अब ये खबर जो थी वो जनरल डायर तक पहुंच गई, brigadier general Dyer. General Dyer ने क्या किया, उसी रात पे कानून ला दिया कि भाई दो लोग से ज़्यादा लोग जो हैं वो कहीं पर भी इकट्ठे नहीं दिखाई देने चाहिए, अगर दिखाई देंगे तो हम लोग कार्रवाई करेंगे। अब क्या था, ये रातों रात ये नियम जो था वो ला दिया गया, अमृतसर में लागू कर दिया गया। ठीक है, तो इसके बारे में लोगों को पता नहीं था। अच्छा, इत्तेफाक से वही दिन क्या था कि वैशाखी का दिन था। वैशाखी आप सभी जानते होंगे, जो सिख होते हैं उनका बहुत ही खास त्योहार है। तो लोग सुबह सुबह तैयार थे, उनके यहाँ मेला वगैरह भी लगता है, तो जाहिर सी बात है जब आ, कोई भी फेस्टिवल होता है तो सुबह से ही एक माहौल जो है वो अलग सा रहता है। लोग बड़े खुश खुश थे। अच्छा, दूसरी तरफ लोगों का था कि भाई वो लोग जो हैं इनके विरोध के लिए वहाँ पर मिलेंगे, आपस में मीटिंग करेंगे, जुलूस निकालेंगे, शांतिपूर्ण जुलूस, इस तरीके की बात के लिए उनको इकट्ठा होना था। दूसरी तरफ उसी जगह पे मेले की खुशी में लोगों को पहुंचना था। अब ऐसे में ये सारी बातें जो थी वो जनरल डायर को पता चल गई कि वहाँ पर लोग जो है वो हमारे खिलाफ इकट्ठा होने वाले हैं। जनरल डायर जो है वो आर्मी के साथ पहुंचता है, एक ही वहाँ से निकलने का रास्ता था, उसको उसने क्या किया, बंद किया, बंद करवा दिया, ठीक है। उसको घेर लिया गया और फिर लगातार ओपन फायरिंग जो थी उसका आदेश दे दिया कि भाई ओपन फायरिंग जो है वो की जाए। अब आप ये समझिए कि वहाँ पर जो लोग गए थे, निर्दोष निहत्थे लोग थे, कितने सारे लोग वहाँ इकट्ठा थे, आने जाने का कोई रास्ता था नहीं। लगातार अचानक से भाई लोग जो हैं खुशी के लिए गए हैं, अचानक से गोलियाँ चलने लगी, उनका क्या, उनकी क्या कंडीशन हुई होगी, निकल नहीं सकते, कहीं जा नहीं सकते, भाग नहीं सकते, ठीक है। तो ऐसे में लगातार जो गोलियाँ चली, सिक्स कहा जाता है फोर हंड्रेड से थाउजेंड के करीब लोग जो थे उनकी जान चली गई, ठीक है। लेकिन जाहिर सी बात है ये जो भी आंकड़े होते हैं वो हमेशा इससे ऊपर के ही होते हैं, ठीक है। कितने सारे लोग जो थे वो इसकी वजह से इंजर्ड हो गए, बहुत बुरी बुरी कंडीशन थी, ठीक है। समझ सकते हैं, अच्छी खासी भीड़ इकट्ठा हुई और वहां पर क्या था, गोलियां लगातार चलने लगी। मतलब वो गोलियां इस तरीके से चली कि जब तक खत्म नहीं हुई वो चलती रही। गोलियां चलाने वाले भी वही हमारे ही लोग थे, क्योंकि जो सेना थी, जो आर्मी थी, वो सिर्फ ब्रिटिश ही नहीं थे, उस आर्मी में हमारे लोग जो थे वो भी थे। लेकिन भाई उनकी जॉब थी, उनकी नौकरी थी, तो उन्होंने किया। फिलहाल इस तरीके से यहाँ पर गोलियां चलाई गई, लोग निकल नहीं पाए और इतने सारे लोगों की जान गई। इसके बाद जनरल डायर जो है उन पे केस भी चला, उनकी बुराई भी हुई। हालांकि जब वो अपने यहाँ गए तो वहाँ पर उनकी तारीफ हुई। अच्छा, रॉलेट एक्ट जो था, अभी हम लोग बात कर रहे थे इसके पहले, रॉलेट एक्ट जो था उसको काला कानून भी कहा जाता है। तो अगर काला कानून या फिर ब्लैक लॉ के नाम से भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग समझ जाइएगा कि क्या है, ठीक। तो इस तरीके से यहाँ पर इतने सारे लोगों की जान गई। ये है Jallianwala Bagh ट्रेजेडी। अब इसके बाद लोग जो थे वो और ज़्यादा नाराज़ हो गए और ज़्यादा गुस्से में आ गए और इसी समय में मार्शल लॉ जो था वो वहाँ पर लागू कर दिया गया, ठीक है। पंजाब में मार्शल लॉ लागू कर दिया। अब ये मार्शल लॉ क्या था ये समझ लेते हैं। मार्शल लॉ जो था इस घटनाओं से आगे बढ़ते हुए इसको लागू किया गया कि भाई भीड़ जो है वो और उग्र हो जाएगी, लोग और नाराज़ होंगे और तोड़फोड़ करेंगे, नुकसान पहुंचाएंगे, इसलिए मार्शल लॉ ये था कि जब ऐसे होता है क्या, कहीं पर भी होता है, गवर्नमेंट जो है वो आदेश करती है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट जो है वो आदेश दे रही है, प्रोविंसेस थे वो लोग आदेश देते। अब क्या था कि जो भी चीज़ें थी वो आर्मी के हाथ में थी कि आर्मी जो है वो अपने अकॉर्डिंग हैंडल करेगी। अब ऐसे में उन लोगों ने इतना बुरा किया वहाँ के लोगों के साथ, जो कहा जाता है ना कि ज़मीन में नाक रगड़ना, ठीक है, उस तरीके का काम, ठीक, कि घुटनों के बल चलना, मतलब बहुत बुरा उन लोगों के साथ व्यवहार किया गया। जो जहाँ से भी आप गुजर रहे हो, रास्ते से गुजर नहीं सकते हो, जा रहे हो तो घुटनों के बल जाओ, इस तरीके से, ठीक है। तो ये मार्शल लॉ जो लागू किया गया, बहुत ही बुरा व्यवहार किया गया भारतीयों के साथ। ये सारी चीज़ें देखकर पूरा देश जो था वो बहुत नाराज़ हुआ। Mahatma Gandhi जो थे वो भी इसको देख के डर गए और उन्होंने फिर बोला कि भाई उन लोगों को जो ब्रिटिशर्स थे उनको उन्होंने शैतान कहा, ब्रिटिश गवर्नमेंट को उन्होंने कहा ये शैतान है, ठीक है, उन्होंने बोला कि भाई इनका, इनके साथ कॉर्पोरेट करना पाप है। उन्होंने बोला, Mahatma Gandhi ने बोला कि इन ब्रिटिशर्स के साथ कॉर्पोरेट करना सिन है, और यही फिर शुरू होता है Non-Cooperation के लिए, ये एक सर्कमस्टेंसेस जो है वो बनता है। चलिए बात करते हैं Khilafat Movement 1919। Khilafat Movement 1919 में हुआ था, ठीक है। अभी हम क्या बात कर रहे हैं, हमने बा-, हम लोग बात कर रहे थे कि जो, अ, Non-Cooperation Movement था उसके सर्कमस्टेंसेस, उसके लीडिंग सर्कमस्टेंसेस क्या थे, उसमें हमने बात की Jallianwala Bagh. अब आते हैं Khilafat Movement 1919, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि देखिए इस समय क्या चल रहा था, जो चीज़ें देश में चल रही थी, Mahatma Gandhi चाहते थे कि इसमें सभी लोग साथ आएँ। बहुत ज़रूरी था क्योंकि यहाँ पर हर धर्म के लोग थे, हर रिलीजन के लोग थे, बट बहुत ज़रूरी था जो ज़्यादा संख्या में है, मतलब सबको तो साथ लेके चलना है, बट जो ज़्यादा संख्या में है वो ज़रूर साथ रहें, जो कि यहाँ पर हिंदू और मुस्लिम जो थे वो अलग हो रहे थे, कंडीशन ऐसी बन रही थी। अब Mahatma Gandhi को था कि इन सभी को साथ लाना बहुत ज़रूरी है, तभी कोई भी मूवमेंट जो है वो साथ, वो सफल होगा। इसी दौरान होता क्या है कि 1914 टू 1918 फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चला था, ये हम लोगों ने डिस्कस किया, ठीक है। लोग जो थे वो दो भागों में बट गए थे, इसी में से जो टर्की था उसकी हार होती है, ठीक है। टर्की की हार हुई और उसके बाद टर्की का पार्टीशन कर दिया गया। कुछ भाग जो था वो फ्रांस में चला गया, कुछ भाग जो था वो कहाँ चला गया, वो चला गया ब्रिटेन में, ठीक है। तो टर्की, फ्रांस और ब्रिटेन में ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इसका पार्टीशन कर दिया गया, जिसकी वजह से पूरी दुनिया के जो मुस्लिम्स थे उनमें नाराज़गी थी, क्योंकि केवल उनका पार्टीशन नहीं हुआ था, उनका जो टर्की का जो सुल्तान था, जो कि उनका रिलीजियस, अ, कह सकते हैं लीडर भी था, ठीक है, रिलीजियस लीडर भी था, जिसको कहा जाता था कैलिफ या खलीफा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जब होता है कंट्री पे बात आती है तब, या रिलीजन पे बात आती है, दोनों चीज़ें पे, चीज़ों पे लोग जो हैं वो एक साथ आते हैं। तो ऐसे में पूरी दुनिया के मुस्लिम जो थे वो उनमें बहुत ज़्यादा नाराज़गी थी, और फिर उसके बाद वो सभी जो थे वो इन ब्रिटिशर्स के खिलाफ थे, पूरी दुनिया के मुस्लिम। और ऐसे में ही इंडिया में शुरू होता है Khilafat Movement 1919, किसके द्वारा यहाँ पर लीडरशिप जो थी वो अली ब्रदर्स के नाम से जाने जाने वाले मौलाना मोहम्मद अली और मौलाना शौकत अली, इन्होंने शुरू किया Khilafat Movement. Mahatma Gandhi जो है वो इनके पास पहुंचते हैं और इनको सपोर्ट करने की बात करते हैं। इस समय तक Mahatma Gandhi जो थे वो एक जाना माना नाम, जाना माना पहचान चेहरा थे कि सभी को पता था कि ये जिसके साथ आएंगे वहां पर जीत मिलेगी ही मिलेगी, और यहाँ पर फिर आगे इनको जीत भी मिलती है। और इसके बाद यहीं से हम देखते हैं नॉन कॉर्पोरेशन में ये लोग सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर Mahatma Gandhi और कांग्रेस दोनों का फुल सपोर्ट मिलता है इनको, ठीक है। अच्छा, अब ये जो चलाया जा रहा था खिलाफत मूवमेंट, नाम से समझ में आ रहा है ना, खिलाफत, खिलाफ, तो ये लोग ब्रिटेन के खिलाफ थे, जो कि इस तरीके की चीज़ें जो थी कि एक शर्मनाक ट्रीटी जो थी वो साइन करनी पड़ी थी, ठीक। अब इनका एम क्या था भाई, ये सारी चीज़ें तो हो गई कि टर्की जो है वो हार गया, उसका पार्टीशन हो गया और उनके जो कैलिफ थे उनको एक शर्मनाक ट्रीटी जो थी वो साइन करनी पड़ी।
ठीक है, अब एम क्या था इसको शुरू करने का? इसका एम ये था कि पहला तो जो हमारे हमारे जो कैलिफ हैं, जो हमारे खलीफा हैं, उनकी प्रेस्टीज तुम वापस करो। दूसरा ये जो हमारा पार्टीशन है उसको एक कर दो, पार्टीशन ना रहे, हमारी क्षेत्रीय अखंडता, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी जो है टर्की की, उसको प्रोटेक्शन दी जाए। ये इस मूवमेंट का उद्देश्य था। चलिए आते हैं next topic, Non Cooperation Movement 1920। ठीक है, तो नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट जो था वो कब हुआ था? 1920। 31 अगस्त 1920 को नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट जो था वो गांधी जी, गांधी जी की लीडरशिप में स्टार्ट किया गया। अब ये नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट क्या था? असहयोग आंदोलन, मतलब सहयोग, सहयोग मतलब सपोर्ट करना, असहयोग सपोर्ट ना करना। ठीक है, तो यहाँ से कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा। तो इस समय में देखा गया कि दो आंदोलन जो थे, दो मूवमेंट जो थे वो एक साथ चल रहे थे। भाई पहले से ही शुरू था खिलाफत, ठीक है, Khilafat Movement पहले से चल रहा था 1919 में, और इसी टाइम में फिर हम देखते हैं 1920 में स्टार्ट हो जाता है Non-Cooperation Movement. इस तरह से ये दोनों मूवमेंट जो थे वो एक साथ चल रहे थे। Khilafat Movement की अगर बात करें, ये आपका 1919 में स्टार्ट हुआ था और 1921 तक चला था, और ये आपका नॉन कॉर्पोरेशन जो था वो 1920 में स्टार्ट ही हुआ था। तो दोनों जो मूवमेंट थे वो एक साथ ही चल रहे थे। अब इसमें हुआ क्या, नॉन कॉर्पोरेशन की जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसको हमें बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करना है। तो इसके लिए लोग जो थे गवर्नमेंट सर्विस जिनकी थी वो लोग अपनी सर्विस को छोड़ रहे थे, उससे रिजाइन कर रहे थे। जो गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ रहे थे स्कूल का बहिष्कार कर रहे थे, उसे छोड़ रहे थे। कॉलेजेस जो था उसको लोग छोड़ रहे थे, ठीक है। और ऐसे में ही फॉरेन गुड्स जो था, ठीक है, उसका बायकॉट किया जा रहा था, फॉरेन गुड्स का बायकॉट किया जा रहा था, ठीक है, बायकॉट फॉरेन गुड्स, ठीक है। आ, आपने देखा होगा, पढ़ा भी होगा कि इस समय जो विदेशी कपड़े थे उनकी होली जलाई गई। होली जलाई गई मतलब जैसे होलिका को जलाया जाता है ना, उसी तरीके से विदेशी कपड़े जो थे उन सभी को, या फॉरेन गुड्स जो थे उन सभी को इकट्ठा किया गया और उनको जलाया जा रहा था, ठीक है। तो इस तरीके से मूवमेंट जो था ये शुरू हुआ। लोगों ने धरना दिया, जगह जगह पिकेटेड, ठीक है, स्ट्राइक की और साथ ही साथ डेमोन्स्ट्रेशन, प्रदर्शन किया ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो थी वो आती है नॉन कॉर्पोरेशन में कि वो उनका सपोर्ट नहीं कर रहे थे, ठीक है। और Khilafat Movement भी इसी समय में चल रहा था। अब ऐसे में दोनों जो थे वो साथ में आ गए, यानी कि देखा जाए तो जो मुस्लिम्स थे वो भी ये सारी चीजें कर रहे थे और जो हिंदू थे या हिंदू नेशनलिस्ट थे वो सभी लोग जो थे, यहाँ की पब्लिक जो थी वो सभी लोग इसमें शामिल हो गए। और इस तरीके से जो Khilafat Movement था इसी टाइम में चल रहा था वो मर्ज हो जाता है किसमें, नॉन कॉर्पोरेशन में, ठीक है, कि सभी लोग जो हैं अब इस तरीके से साथ में आ जाते हैं। चलिए अब देखते हैं Non-Cooperation Movement के प्रोग्राम के बारे में, ठीक है, programme of the Non Cooperation Movement, ठीक है, इसको समझेंगे। इसका गोल क्या था? इसका गोल ये था स्वराज प्राप्ति, अटेनमेंट ऑफ स्वराज, ठीक है, स्वराज प्राप्ति, लेकिन पीसफुली तरीके से और लीगल तरीके से, ठीक है। तो ये इसका गोल था। अब इसके लिए मेथड क्या अपनाया गया है, अभी हम लोगों ने जिक्र किया वही चीजें, ठीक है। मेथड इसके लिए जो फॉलो किए गए थे वो था बायकॉट ऑफ फॉरेन गुड्स। जो भी फॉरेन गुड्स हैं, विदेशी जो भी चीजें हैं, उस समय में कपड़ों का लोग बहुत ज्यादा यूज करने लगे थे, ठीक है। और बाकी जो भी चीजें हैं विदेशी, उन सभी को बायकॉट करना, जैसे लिकर वगैरह हो गया, ये सारी चीजें, ठीक है। बायकॉट ऑफ गवर्नमेंट स्कूल्स हो गए, गवर्नमेंट कॉलेजेस हो गए, लॉ कोर्ट हो गए, legislature and all British institutions जो हैं, ठीक है, ऑफिसेज हैं, इन सभी का बायकॉट करना, इन सभी का बहिष्कार। बायकॉट ऑफ इलेक्शन, भाई इलेक्शन में हमारा तो कोई पार्टिसिपेशन नहीं है, हम हाँ, हमको क्या है कि वहां पर हम हमारे लोग जो हैं वो तो पहुंच नहीं रहे हैं, ठीक है। तो boycott of election and government functions जो भी हैं उनका बायकॉट करना, ठीक है, उनका बहिष्कार। उसके अलावा रेनंसेशन ऑफ टाइटल्स, ठीक है, लोगों को जो भी टाइटल्स वगैरह दिए गए थे, ऑनर्स दिए गए थे, वो सभी लोग अपना वो टाइटल और ऑनर्स जो था उसको त्यागने लगे, उसको छोड़ने लगे, ठीक है। तो ये इसके मेथड थे कि इस तरीके से हम गवर्नमेंट के खिलाफ जाएंगे, हम उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। अब जो ये मूवमेंट चल रहे थे, ठीक है, इसमें दो चीजें और जो थी वो भी एड्रेस की गई। सोशल एंड इकोनॉमिक इश्यू जो थे उनको भी एड्रेस किया गया कि भाई इनको भी दूर करना है, तभी हम ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो एक साथ आ पाएंगे। क्या था वो? Hindu-Muslim Unity, इसको बढ़ावा देना कि भाई हिंदू मुस्लिम जो है वो उनमें एकता हो, वो एक साथ है। अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी उस समय में बहुत ज्यादा था, छुआछूत वगैरह, कास्ट सिस्टम वगैरह को लेके, ठीक है, तो उसको हटाना। Promotion of swadeshi spirit and self reliance, self sufficiency, Khadi और चरखा, इसका यूज करके खुद से अपने कपड़े बनाकर फिर उनको पहनना, जिससे कि लोग जो हैं self sufficient and self reliance की उनमें कह सकते हैं फीलिंग जो है वो डेवलप हो, ठीक है। Promotion of national education, national education जो थी उसको बढ़ावा देना। तो इस तरीके से ये सारी चीजें कि भाई मूवमेंट चल रहा है, हमारी कंट्री के लिए चल रहा है और ये जो बुराइयां हैं इसको हटाया जा रहा है, ये सारी चीजें जो थी इन सभी चीजों ने मिलकर लोगों के अंदर एक जोश भरा। लोग जो थे बड़े खुश है, एटमॉस्फेयर जो था वो बिल्कुल चेंज हो गया, लोगों के अंदर अंदर कॉन्फिडेंस एक अलग तरह से आ गया कि भाई हम लोग जो है अब इनको भगा कर ही रहेंगे। तो हर तरफ लोग जो थे अब साथ आ रहे थे, रिफॉर्मेशन की बात हो रही थी और हमने देखा कि लोगों के अंदर बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस था। लेकिन ऐसे में ही एक ऐसी घटना होती है जिसने कि सब कुछ जो था वो चेंज कर दिया। क्या थी वो? 1922 की चौरी चौरा की घटना, ठीक है। 1922 की चौरी चौरा का जो इंसिडेंट था वो क्या था वो हम यहाँ पर समझेंगे। जो फार्मर्स थे उनका ग्रुप था, कहीं से गुजर रहा था और ऐसे में जो ब्रिटिश पुलिसकर्मी थे, पुलिसमैन थे, उनके द्वारा इनको मार दिया गया। अब जिसकी वजह से लोग जो थे बहुत ज़्यादा उग्र हो गए, बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए और इन्होंने चौरी चौरा पुलिस स्टेशन था यूपी में, उसमें आग लगा दी, जिसमें कि 22 पुलिसकर्मी जो थे, पुलिसमैन जो थे, उनकी डेथ हो गई। अब जो Mahatma Gandhi ने ये मूवमेंट शुरू किया था, Non-Cooperation Movement, ये क्या था कि उनका कहना था भाई बिल्कुल ही ये अहिंसा के तरीके से चलेगा, नॉन वायलेंट तरीके से। अब यहाँ पर वॉयलेशन जो था वो इतना ज़्यादा हो गया था जिसकी वजह से Mahatma Gandhi जो थे उन्हें बहुत ही दुख हुआ, बहुत ही नाराज़ हुए और यहाँ से ही ये जो मूवमेंट था उसको उन्होंने बंद कर दिया, लोगों को वापस बुला लिया कि भाई ये मूवमेंट जो है वो यहीं पे बंद किया जाएगा। उनका कहना था कि वॉयलेशन को कहीं से भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो नॉन वायलेंस, नॉन वायलेंट का जो, अ, प्रिंसिपल है उसको ये पूरी तरह से कट करता है, ठीक है। तो इसलिए वायलेशन को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस तरीके से ये मूवमेंट जो था वो यहाँ पर बंद हो गया, आंदोलन यहाँ पर बंद करना पड़ा इस वजह से, इस घटना से। लेकिन मूवमेंट तो बंद हो गया, या कह सकते हैं मूवमेंट जो है वो फेल हो गया, लेकिन यहाँ पर सक्सेस मिली कि लोगों में यूनिटी आई, लोगों में अवेयरनेस आई, ठीक है। तो मूवमेंट फेल हो गया, लेकिन नेशनल स्पिरिट, स्पिरिट जो थी लोगों के अंदर उसको बहुत ज़्यादा मजबूती मिली, उसमें स्ट्रेंथ आई, ठीक है। चलिए, और फिर गांधी जी जब ये सारी चीज़ें हुई तब गांधी जी जो कि सेंट्रल, जो पॉलिटिक्स के सेंटर में आ गए थे, अब उन्होंने पॉलिटिक्स के किससे किनारा कर लिया कि भाई अब वो पॉलिटिक्स का में एक्टिव नहीं रहेंगे, ठीक है, उसके सेंटर में वो एक्टिव नहीं रहेंगे और उन्होंने अपनी पूरी लाइफ जो थी वो डिवोट कर दी आगे सोशल वर्क में, ठीक है। चलिए देखते हैं हमारा next topic, Lahore session of the Congress 1929, ठीक है, 1929 का लाहौर सेशन, ठीक है। तो 1929, दिसंबर 1929 को कांग्रेस और बाकी लोग जो हैं वो इकट्ठा होते हैं लाहौर में, ठीक है, लाहौर सेशन में सभी इकट्ठा होते हैं। वहां पर पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे उनके द्वारा डिक्लेयर किया जाता है कि पूर्ण स्वराज, कि हमारा गोल क्या है, पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। तो दिसंबर 1929 को डिक्लेयर किया जाता है कि हम लोग जो है 26 जनवरी 1930 को अपना इंडिपेंडेंस डे जो है वो सेलिब्रेट करेंगे। इसी दौरान कांग्रेस की तरफ से गांधी जी की लीडरशिप में शुरू होता है सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, ठीक है। एक तरफ ये चल रहा है, दूसरी तरफ ये डिक्लेयर कर दिया गया कि भाई हम लोग जो हैं ये अपना सेलिब्रेट करेंगे इस दिन। अब इसके बाद जब ये दिन आता है 26 जनवरी 1930 का दिन, तो ज़रूर हमें इंडिपेंडेंस नहीं मिली थी, हम स्वतंत्र नहीं हुए थे, लेकिन फिर भी लोगों ने सेलिब्रेट किया इसको। हमारा नया जो, अ, ट्राई कलर फ्लैग था वो बना, ठीक है, उसको फहराया गया और लोगों ने फ्रीडम की शपथ, फ्रीडम की प्लेज जो थी वो लोगों ने ली कि भाई हम जो है पूर्ण स्वराज अपना पाकर रहेंगे, ठीक है। इस तरीके से हर साल तब से जो 26 1930 को शुरू हुआ इंडिपेंडेंस डे, वो हर साल 1947 तक, जब तक हम आज़ाद हुए हैं तब तक वो मनाया जाता रहा। लोग जो थे वो सेलिब्रेट करते रहे इंडिपेंडेंस डे के रूप में। फिर 15 अगस्त 1947 को जब हमारा देश आज़ाद हुआ, उस दिन से हम लोग 15 अगस्त को मनाने लगे। लेकिन ये जो 26 जनवरी वाली चीज, डेट थी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, जब हमारा संविधान कॉन्स्टिट्यूशन जो है जब वो रेडी हो गया, इसीलिए उसको 26 जनवरी को फिर आगे लागू किया गया, ठीक है। तो इस तरीके से लाहौर सेशन जो था वो यहाँ पर कंप्लीट होता है। देखते हैं next topic, civil disobedience movement 1932-1934। Civil disobedience movement जो कि 1930 से 1934 तक चला था। अब इसके ऑब्जेक्टिव पहले समझेंगे कि क्या था, क्यों इसको शुरू किया गया। तो इंडियन नेशनलिस्ट जो थे उनकी जो डिमांड थी जो कि नहीं सुन रही थी ब्रिटिश गवर्नमेंट, तो वो उन पे प्रेशर डालने के लिए कि भाई वो डिमांड जो है वो मानी जाए, उनको प्रेशराइज करने के लिए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो था वो चलाया गया। सिविल डिसोबीडियंस जो था मतलब ये कि भाई आज्ञा को ना मानना, डिसोबे डिसोबे करना, आग, किसी की आज्ञा जो है वो ना मानना। तो ब्रिटिश जो थे उन्होंने जो लॉ बनाया था उन लॉ को तोड़ना, उन लॉ को ना मानना, यही था सिविल डिसोबीडियंस, जिसकी शुरुआत हुई सॉल्ट लॉ को तोड़ने के साथ। नमक का कानून कि भाई सॉल्ट जो था जो कि आसानी से बनाया जा सकता था, तो उस पर ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी उन्होंने रोक लगा रखी थी कि कोई जो इंडियन है वो नहीं बना सकता है। और दूसरा उस पर अच्छा खासा टैक्स लगा था, तो भाई कहना था कि इस पे से टैक्स हटाया जाए। अब Mahatma Gandhi ने सॉल्ट को ही क्यों चुना? वो इसलिए चुना कि इसके पहले जब नॉन कॉरपोरेशन चला था मूवमेंट, ठीक है, तो अगर हम बात करें कि गवर्नमेंट की गवर्नमेंट जॉब की कि भाई लोगों ने उसका बहिष्कार किया, ठीक है, तो गवर्नमेंट जॉब हर किसी के पास नहीं थी, ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल जो थे उसमें हर कोई अपने बच्चों को नहीं भेज रहा था, ठीक है, भाई किसी के यहाँ बच्चे हैं, किसी के यहाँ नहीं है, किसी के बच्चे जो हैं वो बड़े हो चुके हैं, ठीक है, तो हर किसी के काम का नहीं था जो भी चीज़ें थी उस समय में, ठीक है, या फिर कह सकते हैं विदेशी गुड्स, ज़रूरी नहीं कि हर कोई उसको यूज़ कर रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर Mahatma Gandhi चाहते थे हर किसी का पार्टिसिपेशन हो, तो ऐसी कोई चीज़ जिस जो कि सभी के यूज़ की हो, तो ऐसे में सॉल्ट जिसको कि छोटा बड़ा अमीर गरीब हर कोई यूज़ करता है, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने सॉल्ट को इसके लिए चुना। अब उन्होंने बोला कि सॉल्ट पे से टैक्स हटा लिया जाए, नहीं तो हम लोग आंदोलन शुरू करेंगे। इनकी डिमांड जो थी उसको माना नहीं गया, उसके अलावा इन्होंने और डिमांड्स रखी थी, लेकिन जब इनकी डिमांड को नहीं माना गया तो मार्च में इन्होंने दांडी अपनी यात्रा जो थी वो स्टार्ट की, ठीक है। कितनी थी? साबरमती से दांडी तक की मा, का मार्च इन्होंने किया, मतलब पैदल वहां से साबरमती से दांडी तक ये गए और इन्होंने नमक कानून जो था वो तोड़ा। ऐसे में Mahatma Gandhi जो थे पैदल सफ़र तय कर रहे थे, 240 माइल की दूरी थी और जिसको कि 24 डेज में उन्होंने कंप्लीट किया। अब यानी कि 24 माइल वो डेली चला करते थे, ठीक है, सॉरी टेन डेज में उन्होंने कंप्लीट किया, 24 माइल वो डेली चला करते थे, ठीक है। अब ऐसे में Mahatma Gandhi जब जाते थे तो रास्ते में लोगों से मिलते और उनको इसके बारे में समझाते चल रहे थे, क्योंकि इसके पहले Non-Cooperation Movement जो था वो फेल हो गया था। वो क्यों फेल हुआ था? वो इसीलिए फेल हुआ था कि वो वायलेंट हो गया था। Mahatma Gandhi जो थे वो किसके फेवर में थे? नॉन वायलेंट के। तो ये जो मूवमेंट है इसको भी अचानक से बंद ना करना पड़े, लोग वायलेंट ना हो जाए, तो इसके बारे में लोगों को समझाते हुए जा रहे थे। जहाँ रुकते लोग उनसे मिलने आते, उनको समझाते, जहाँ से गुजर रहे हैं वहाँ लोगों को समझाते हुए चलते। और इस तरीके से जब वो पहुँचते हैं दांडी, वहाँ पर सॉल्ट लॉ को वो तोड़ते हैं, सॉल्ट को बनाकर। और इस तरीके से अब लोगों को समझ में आया कि भाई सॉल्ट जो है वो बना सकते हैं। लोगों ने अपने सॉल्ट जो था वो बनाना शुरू कर दिया और उस पर टैक्स देने से मना कर दिया। अब इसी में लोगों ने और फायदा देखा कि भाई और भी बहुत सारी चीज़ें जो थी, ठीक है, उन पे जो टैक्स लगता था, ठीक है, उसको उसको भी लोगों ने मना कर, लोग मना करने लगे उस चीज़ों पर भी टैक्स देने से, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर लोग जो थे वो इनके साथ आ रहे थे और डिसोबे कर रहे थे, जो गवर्नमेंट के, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उनके जो लॉ थे उनको डिसोबे किया जा रहा था यहाँ पर। अब ये जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था ये बहुत तेज़ी से, और बाकी जो अदर लॉ थे वो मतलब बहुत तेज़ी से स्प्रेड होने लगा और बाकी जो लॉ थे उनको भी लोग तोड़ने लगे, ठीक है। इस जो ये मूवमेंट था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, इसका मेन फीचर क्या था? इसका मेन फीचर ये था कि बाकी लोग का तो पार्टिसिपेशन था, बट इसमें विमेन जो थी वो भी एक्टिव रूप से उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया और उन्हीं में से सरोजनी नायडू जो थी वो एक मुख्य लेडी थी। इस तरीके से ही इस मूवमेंट में लोग जो थे वो जुड़ते जा रहे थे और ये मूवमेंट जो था वो काफ़ी टाइम तक चला। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी अब उनके लिए ज़रूरी हो गया था कि इस मूवमेंट को सप्रेस किया जाए, इसे बंद कराया जाए, जिसकी, जिसके लिए गवर्नमेंट की तरफ से ब्रूटली लोगों को मारा जाने लगा, बुरी तरह से लोगों के साथ व्यवहार हुआ, फोर्स एंड ब्रूटली उनको मारा जाने लगा कि वो लोग जो हैं इस आंदोलन से हट जाएं। इसी के लिए जो मेन लीडर्स थे जैसे Mahatma Gandhi हो गए, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू हो गए और अदर लीडर्स जो थे उनको जेल में डाल दिया गया। पुलिस की तरफ से फायरिंग भी, फायरिंग भी हुई, जिसमें कि बहुत सारे लोग जो थे इंजर्ड भी हुए, लोगों की जान भी चली गई, लाठी चार्ज किया गया और बहुत सारे लोग जो थे वो घायल हुए। 90,000 से ज़्यादा लोगों को जेल में डाल दिया गया और इस तरीके से इस मूवमेंट को यहाँ पर बंद करा दिया गया। लेकिन 1937 के बाद हम देखते हैं कि पॉलिटिकल एक्टिविटी जो है वो बहुत तेज हो जाती है, क्योंकि पुराने टाइम से लोग जो थे वो इन चीज़ों को झेल रहे थे और वो एक्टिविटी जो थी वो तेज हो गई, जिसने कि इन ब्रिटिशर्स को बता दिया कि इस ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है उनके दिन अब यहाँ पर गिने चुने हैं। ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी उनको भी पता चल गया था इन मूवमेंट से कि अब हमारे दिन यहाँ पर गिने चुने हैं, हम उसको और बढ़ा सकते हैं। इसके लिए वो लोग नई नई पॉलिसीज़ जो थी वो लाने लगे कि भाई लोग जो हैं वो खुश हो जाएं और फिर हमको सपोर्ट करें। लेकिन वो सारा कुछ व्यर्थ था। क्यों? क्योंकि यहाँ के जो लोग थे, जो नेशनलिस्ट थे, उनकी डिमांड थी पूर्ण स्वराज की, हमें पूर्ण स्वराज चाहिए। तो बच्चों इस तरह हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। मिलते हैं next chapter at LearnoHub. LearnoHub free है पर बेस्ट है। Thanks for watching.